ओम गणेशाय नमः। सोमवार के दिन जो कि सोमवार अष्टमी पड़ रही है, उस पर किए जाने वाले उपायों के बारे में आज हम बात करेंगे। देखिए, जो ये अष्टमी होती है जो कि सोमवार को पड़ती है, तो जो सोमवार अष्टमी है इस दिन माना जाता है कि भगवान के जो शिवलिंग का जो स्वरूप है इसके अंदर चौंसठ योगिनियाँ भी निवास करती हैं। माता पार्वती तो इसमें सदा ही निवास करती हैं, क्योंकि भगवान शिव और माता पार्वती अलग-अलग नहीं हैं, दोनों एक ही हैं। तो क्या करना है इस दिन जो किए जाने वाली मनोकामना प्राप्ति के लिए कोई भी उपाय हम करते हैं वो बहुत जल्दी आपको फलदायी होता है, आपको तुरंत ही फल की प्राप्ति होती है। तो जिन जिन को भी अपनी मनोकामना पूरी करनी है, सोमवार के दिन यानी 27 फरवरी को सोमवार अष्टमी आ रही है, उस दिन आपने ये उपाय करना है। इस उपाय में क्या करना है, 108 बिल्व के पत्ते लेने हैं, जो बिल्व वृक्ष के जो पत्र होते हैं वो लेने हैं। आप सभी को ये पता होगा कि ये तीन तीन की ही उसमें आते हैं, तीन तीन ही होते हैं, उसको एक माना जाता है। उसको आप तीन नहीं गिनेंगे, एक गिनेंगे। और आपने क्या करना है, उसके ऊपर राम राम लिखना है चंदन से, क्योंकि उनके भगवान शिव के जो आराध्य देव हैं वो प्रभु श्री राम हैं। तो आपको राम राम लिखना है। अगर आप पूरे में नहीं लिख सकते तो बीच वाली जो पत्ती है उस पर राम राम लिखिए और दोनों तरफ चंदन का टीका ज़रूर लगा दीजिए। देखिए, भगवान शिव को सफ़ेद चंदन बहुत प्रिय है। अगर आप सफ़ेद चंदन लगाते हैं तो ये और भी ज़्यादा शुभ हो जाता है। अगर नहीं है तो आप दूसरा चंदन भी लगा सकते हैं। वो आप राम राम लिखेंगे। उन सभी के ऊपर आपको चावल के दाना, एक एक चावल का दाना रखना है। अपने मन में मनोकामना आपने बोल देनी है कि प्रभु मेरी ये मनोकामना है, मैं आपसे विनती करती हूँ कि आज आप मेरी ये मनोकामना पूर्ण कर दें। देखिए, आप जैसे ही मंदिर से आएंगे तभी तो मनोकामना पूरी नहीं हो जाएगी, बट ये है कि अगली सोमवार अष्टमी आते आते उस चीज़ में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा लगेगा। आप खुद सोचेंगे कि वाकई हमारी मनोकामना पूरी हो गई है। तो देखिए, ये उपाय बहुत ही सटीक उपाय है। आपने 108 बिल्व के पत्ते, उनके ऊपर एक एक आपने चावल का दाना रख लिया है और उसे फिर उल्टे करके भगवान शिव के ऊपर आप रखते जाएंगे। अगर आप कर सकें तो एक एक करके रख सकते हैं। अगर मंदिर में भीड़ है, बहुत सारे जने हैं, तो आपने क्या करना है, 108 के 8 पत्ते ऊपर रख देने हैं और फिर 108 दाने जो चावलों के हैं वो ऊपर रखने हैं और भगवान से प्रार्थना करनी है कि हे भगवान, आप मेरी इस मनोकामना को पूर्ण कीजिए। तो भगवान फिर आपकी मनोकामना को ज़रूर ही पूर्ण करते हैं। और आपने दीपदान ज़रूर करना है, जोत वहाँ पे जला के ज़रूर आनी है। तो इस उपाय को आप ज़रूर ही सोमवार को कर लीजिएगा। और शाम को भी प्रदोष काल में आपको इसमें दीपक जलाना होता है। शाम को भी आप सोमवार को दीपक ज़रूर जला के आइएगा। ओम नमः शिवाय।